Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग MAHARAJA TROPHY KSCA T20 की बात करेंगे, जो कि मैच होने वाला है पर Hubli Tigers versus Shivamogga red Lions के बीच में। तो चलिए दोनों टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करते हैं इस मैच की। इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट हम लोग इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर कवर करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ से आपको और भी कई सारे टूर्नामेंट्स के वीडियो मिलेंगे, जैसे एपीएल कवर कर रहे हैं, एलपीएल मतलब लंका प्रीमियर लीग कवर करें, इसके साथ साथ एमसीए टी ट्वेंटी कवर करें, तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिलेंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करना है, साथ ही में टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम जो भी रहेगी वो आपको telegram channel पर मिल जाएंगी। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और आप लोग को उसी लिंक से जाके telegram channel को ज्वाइन कर लेना है। बात करते हैं इस मैच की, तो ये मैच शाम को पाँच बजकर तीस मिनट पर एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो वैसे बैटिंग के लिए अच्छी पिच है, काफ़ी अच्छे रन बनते हैं। कई बार यहाँ पर इस ग्राउंड के ऊपर 200 का आंकड़ा टच हो गया है, आगे भी एक्सेप्टेशन रहेगी। एवरेज 160 के आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आएगा। चेजिंग के आंकड़े अभी तक के इक्वली आंकड़े, बाकी पेसर्स को थोड़ा बहुत हेल्प रहेगा विकेट्स की बात करें तो। हुबली टाइगर्स की बात करते हैं जो कि टेबल टॉपर है, सबसे फर्स्ट नंबर पर है। चार मैच के लिए चारों के चारों जीत के आ रही है, क्योंकि इनकी जो पूरी टीम है वो बैलेंस टीम है। ओपनिंग में आते हैं यहाँ पर मोहम्मद तहा लवनीत सिसोदिया के साथ। सिसोदिया थोड़े से इनकंसिस्टेंट है और सेम चीज़ यहाँ पर तहा भी। तहा ने पहले मैच के अंदर इकसठ किए, फिर दो मैच के अंदर फेल रहे और लास्ट मैच के अंदर फिफ्टी टू किए। लवनीत सिसोदिया का भी कुछ ऐसा ही है। दो अगर दोनों के बीच में क्या है ना कि जहाँ पर लवनीत सिसोदिया चलते वहाँ पर तहा नहीं चलते, जहाँ पर तहा चलते वहाँ पर सिसोदिया नहीं चलते। पहली मैच के अंदर तहा ने इकसठ किए तो सिसोदिया जीरो पे आउट हो गए। दूसरे मैच के अंदर जीरो पे आउट हो गए तहा, तो यहाँ पर सिसोदिया ने इकसठ किए। तीसरी मैच के अंदर तहा सिर्फ दस बना पाए तो वहाँ पर इन्होंने तैंतीस किए। लास्ट मैच के अंदर तहा ने सिसोदिया ने एक किए तो यहाँ पर तहा ने फिफ्टी टू के दिए। तो मतलब कोई भी चलेगा तो दोनों में से कोई भी एक ही चलेगा, दोनों साथ में चलते नहीं है। तो I think अगली मैच के लिए मैं शायद यहाँ पर तहा को ड्रॉप करते हुए मैं सिसोदिया को ले सकता हूँ, अगर लॉजिकली देखने के लिए जाए तो। बाकी श्रीजीत भी एक मैच के अंदर चलते हैं, एक मैच के अंदर नहीं चलते, ऐसा ही है। चाहो तो इनको लेके जा सकते हैं, वैसे इनको ड्रॉप करना काफ़ी रिस्की है, तो एज ए प्लेयर मैं सजेस्ट करूंगा इनको लेके जाएंगे। इनके अलावा ऐसे बात करते हैं मनीष पांडे, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। लास्ट मैच के अंदर सिक्सटी नाइन रन किए कर दिए और आगे भी हम लोग इनको लेके जाएंगे। इनके अलावा ऐसे मानवंत कुमार एल की बात करते हैं, जो कि दो बार यहाँ पर एक बार तीन विकेट और एक बार चार विकेट और साथ में यहाँ पर अट्ठाईस रन भी कर चुके हैं। तो मतलब इस भाई साहब के पास पूरी काबिलियत है यहाँ पर बड़े परफॉर्मेंस देने की। चाहो तो इनको ले सकते हो, चाहो तो ड्रॉप कर सकते हैं। हालांकि देखो दो बार जहाँ पर फेल रहे वहाँ पर इन्होंने कुछ खास नहीं किया। इनके अलावा ऐसे नागा भरत ओके ओके रहेंगे, इनको तो आप लोग जेल में ही ट्राई करोगे। प्रवीण दुबे वेरी इंपॉर्टेंट पिक, वो सिर्फ एक ही मैच के अंदर डूबे, बाकी तो वो प्रवीण दुबे ही थे। <laughs> तो यहाँ से इंपॉर्टेंस आएंगे क्योंकि आरसीबी की तरफ से रिसेंटली 2023 में खेले हुए यहाँ पर लेग ब्रेक गुगली गेंदबाज है, इंपॉर्टेंस है, लेके जा सकते हैं। इनके अलावा ऐसे केसी करियप्पा जो कि इनका आईपीएल करियर काफ़ी लंबा रहा है, भरोसा कर सकते हैं। इनके अलावा ऐसे लविश कौशल जो कि कंसिस्टेंट है। तो यहाँ पर गेंदबाजी की बात की जाए ना तो इन तीनों में से किसी को भी ड्रॉप नहीं करना है हमें, और तीनों नहीं अच्छे चारों के चारों, प्रवीण दुबे, केसी करियप्पा, लविश कौशल और विध्वर्थ कावेरप्पा, चारों के चारों इंपॉर्टेंस है और लेके ही जाना है, क्योंकि चारों के चारों चारों के चारों कंसिस्टेंट हैं। हालांकि यहाँ पर अगर चारों प्लेयर्स की बात की जाए तो इसमें से सिर्फ चार बार ही इनको एक एक बार विकेट नहीं मिली। देखो यहाँ पर दुबे को सिर्फ एक बार विकेट नहीं मिली, और करियप्पा को एक बार विकेट नहीं मिली, कौशल और यहाँ पर कावेरप्पा, चारों के चारों गेंदबाज को सिर्फ एक ही बार विकेट नहीं मिली है। बाकी एज अ प्लेयर ऐसे वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, विकेट टेकर गेंदबाज है, कंसिस्टेंट रहेंगे चारों के चारों। इनके अलावा ऐसे एम बी दर्शन की बात करूँ तो वैसे ओवरऑल ये प्लेयर ज़बरदस्त है, लेकिन ये कंसिस्टेंट ओवर्स करवाता नहीं है। पहली मैच के अंदर ओवर्स नहीं करवाई, दूसरी मैच के अंदर जैसे ओवर्स कराई वहाँ पर एक विकेट निकाल लिया, तो मतलब भरोसा कर सकते हैं यहाँ पर एम बी दर्शन के ऊपर। इनके अलावा ऐसे नसन डमेलो की नथन डमेलो की बात करते हैं जो कि लास्ट मैच के अंदर तीन विकेट निकाले, इस प्लेयर को भी बिल्कुल ड्रॉप नहीं करना है। देखो इनका गेंदबाजी सिलेक्शन काफ़ी तगड़ा है, सब के सब यहाँ पर विकेट टेकर गेंदबाज भरे हुए हैं, तो वो मुझे लगता है यहाँ पर कि सत्तर परसेंट जीतने के चांसेस यहाँ पर हुबली टाइगर के, क्योंकि सामने भी टीम मजबूत है, इसके लिए मैं सत्तर तीस का ही टारगेट बना है, तो जीतने के मैक्सिमम चांसेस तो यहाँ पर एसटी की तरफ जा रहे हैं, लेकिन सामने जो टीम है ये भी यहाँ पर कहीं आ, मतलब कम नहीं है भाई, गजब का है, वहाँ पर भी कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देने वाले परफॉर्म परफॉर्मर हैं, वो हम आगे देखते हैं। स्टार्टिंग में यहाँ पर कावेरप्पा और कौशल, डेथ ओवर्स में यहाँ पर केसी करियप्पा और एम कुमार एल डेथ में डालेंगे। इनके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे, तो जल्दी से telegram channel को ज्वाइन कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग को उसी लिंक से ज्वाइन करना है। एसएल की बात करते हैं जो कि चार मैच के लिए जहाँ से तीन मैच जीती है, दो मैच, एक मैच हारी है, तो मतलब ये सेकंड पोजीशन पर है। जहाँ पर हुबली टाइगर फर्स्ट पे है तो ये सेकंड पे है, तो मतलब टक्कर तो इनको देने वाले हैं। ओपनिंग की बात की जाए तो निहाल उल्ला रोहन कदम के साथ ओपनिंग करेंगे। देखो निहाल उल्ला पूरे इनकंसिस्टेंट है, लेकिन इनके ऊपर भरोसा नहीं कर सकते, मतलब ये जब मूड में होता है तब सेंचुरी तक बना लेते हैं, तो ट्राई करना चाहो तो कर सकते हैं। बाकी Rohan Kadam very important pick, क्योंकि कदम कदम के अच्छे परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो इनको डेफिनेटली हम लोग लेके जाएंगे। रोहित कुमार की बात करते हैं तो इनका परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, यहाँ पर अठारह किए थे पहली मैच के अंदर, फिर ग्यारह किए, फिर दोनों मैच के अंदर कुछ खास नहीं किए। राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, रिस्क के तौर पर अगर कोई चॉइस हमें मिले तो ट्राई करिएगा। इनके अलावा ऐसे रोहन नवीन जो कि लास्ट मैच के अंदर पहली बार खेले, अट्ठाईस रन की एक अच्छी पारी खेली, ओवरऑल चार मैच के अंदर आठ रन है, इनको मैं मैं थोड़ा सा रिस्की मानता हूँ। आप लोग चाहो तो यहाँ पर इन दोनों में से किसी एक को अपने रिस्क पर ले सकते हैं। बाकी Abhinav Manohar very important pick, definitely लेके जाना है इनको। और इनके अलावा ऐसे बात करें श्रेयस गोपाल की, कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की डिफॉल्ट चॉइस है यहाँ पर। पहली मैच के अंदर हमारे कप्तान थे यहाँ पर श्रेयस गोपाल, वन साइडेड विनिंग करवाई थी। इसके बाद तो हालांकि बहुत सारी पब्लिक इनको कैप्टन वाइस कैप्टन करेगी आज की मैच के लिए, लेकिन हमारे लिए पहली चॉइस थे और आगे भी हम लोग इनको कैप्टन वाइस कैप्टन करेंगे। इनके अलावा ऐसे क्रांति कुमार ने इस टूर्नामेंट के अंदर अच्छी क्रांति लाई। पिछले दोनों मैच के अंदर यहाँ पर एक तीन विकेट निकाली, एक बार एक बार यहाँ पर दो विकेट निकाली। पहली दो मैच की बात करें तो पहले मैच के अंदर फेल रहे, बाकी यहाँ पर भी इन्होंने 25 रन तो बना ही लिए थे। ओवरऑल छः मैच के अंदर करीबन 25 की वजह से 100 रन है और इसके पहले यहाँ पर पिछली टूर्नामेंट भी इनकी इनकी अच्छी रही थी, तो मतलब भरोसा कर सकते हैं यहाँ पर क्रांति कुमार के ऊपर। एस शिवराज पिछले दोनों मैच के अंदर सत्ताईस उनतीस जैसे स्कोर कर रहे हैं, लेकिन बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे, तो मुझे थोड़े से रिस्की लग रहा है। आप लोग चाहो तो ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि पिछले दोनों मैच के अंदर भाई साहब ने गजब का परफॉर्मेंस दिया। इनके अलावा ऐसे एच एस शरत एक अच्छे प्लेयर है, भरोसे लायक प्लेयर है, ट्राई कर सकते हैं यहाँ पर, अगर कोई चॉइस नहीं मिली तो लेके जा सकते हैं। बाकी प्रणव भाटिया भी यहाँ पर रेगुलर पूरी ओवर्स करवा रहे हैं, हालांकि कंसिस्टेंट विकेट्स तो नहीं निकाली और एक बार तो यहाँ पर ओवर्स भी नहीं करवाई थी, लेकिन फिर भी अगर कोई चॉइस नहीं मिले तो ट्राई करिएगा। निश्चित राव यहाँ पर दो बार विकेट निकाल चुके हैं और V Kaushik very important pick, इनको हम लोग ड्रॉप नहीं करने वाले हैं, क्योंकि पहले मैच के अंदर इन्होंने एक विकेट निकाली, फिर एक विकेट, फिर एक विकेट, लास्ट मैच के अंदर दो विकेट। इसके पहले वाली टूर्नामेंट भी अगर देखेंगे तो एक विकेट, एक विकेट, यहाँ पर तीन विकेट, दो विकेट और दो विकेट। तो वी कौशिक को ड्रॉप नहीं करना है हमें। चाहो तो यहाँ पर इन तीनों में से किसी एक या एक, एक आधे प्लेयर को अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, बाकी वी कौशिक को हमें ड्रॉप नहीं करना है। स्टार्टिंग ओवर्स की बात करूँ तो एन राव और वी कौशिक डेथ ओवर्स में यहाँ पर एन राव और वी कौशिक डेथ ओवर्स में भी गेंदबाजी के लिए आते हैं, तो इसके लिए यहाँ पर एन राव तो ठीक है, लेकिन वी कौशिक को हम लोग लेके जाएंगे। बाकी बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टार्ट्स और उनके अपडेट वगैरह आपको telegram channel पे दी जाते हैं, तो जल्दी से telegram channel को ज्वाइन कर लेना ताकि आगे आने वाले अच्छे मैचेस के वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिल जाएंगे। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटेसी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से मैं यहाँ पर लवनीत सिसोदिया को लेके जा रहा हूँ। यहाँ पर आप लोग चाहो तो यार निहाल उल्ला को भी ले सकते हैं, लेकिन क्योंकि यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन से आ, कुछ ऐसे प्लेयर हैं जिनको ड्रॉप करना काफ़ी रिस्की है, तो इसके लिए मैं यहाँ पर रिस्क विकेट कीपिंग सेक्शन से ले रहा हूँ। मैं यहाँ पर लवनीत सिसोदिया को लेके जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर मनीष पांडे, ए मनोहर है, आर कदम और क्रांति कुमार हमारी टीम के अंदर नहीं। यहाँ पर भी आप लोग मोहम्मद ताहा को ले सकते हैं, काबिलियत है बंदे के अंदर, कभी भी यहाँ पर बड़ा धमाका कर सकता है। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर श्रेयस गोपाल, प्रवीण दुबे और यहाँ पर एल कौशल हमारी टीम के अंदर रहेंगे। चाहो तो कौशल की जगह पर किसी और को भी ले सकते हैं, शरद वगैरह को ले सकते हैं, एन राव है, इनको ट्राई करना चाहो तो कर सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन में भी केसी करियप्पा है, इनके अलावा से वी कावेरप्पा और एन दमेलो रहेंगे। यहाँ पर आप लोग कौशल को ड्रॉप करते हुए और यहाँ पर वी कौशिक को ले सकते हैं क्योंकि ये कंसिस्टेंट है। टीम की बात करते हैं तो टीम के कप्तान हमारे रहेंगे श्रेयस गोपाल, वाइस कैप्टन जैसे प्रवीण दुबे रहेंगे। लेकिन वाइस कैप्टनशिप के लिए आप लोग गेंदबाजी सेक्शन में से किसी को भी ट्राई कर सकते हैं वाइस कैप्टन के तौर पर, या फिर मनीष पांडे, ये कुछ ऑप्शंस हैं। बाकी टीम कुछ इस तरह से रहेगी। देखो इसमें कुछ बदलाव हो सकते हैं और मैंने आपको बताया ना यहाँ पर वाइस कैप्टनशिप के लिए आप लोग, क्योंकि कैप्टन हम लोग श्रेयस गोपाल को ही करेंगे, हमें यहाँ पर कंफ्यूजन है वाइस कैप्टन में, क्योंकि सारे के सारे गेंदबाज विकेट टेकर गेंदबाज और ऐसे गेंदबाज जो कि कभी भी दो तीन विकेट निकाल सकते हैं, तो अपने अकॉर्डिंग ट्राई कर सकते हैं। बाकी मनीष पांडे अच्छे अच्छे फॉर्म में लौटे, लास्ट मैच के अंदर अच्छा कमबैक किया और 69 रन किए। तो अभी ये कंटिन्यू भी कर सकते हैं अपने परफॉर्मेंस की, क्योंकि आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ कि आईपीएल के अंदर इंडिया की तरफ से, इंडियन प्लेयर्स की तरफ से सबसे पहले सेंचुरी लगाने, लगाने वाले प्लेयर है मनीष पांडे। अभी के लिए देखो टीम को जिस तरह से रहेगी इसमें कुछ बदलाव वगैरह देखने को मिल सकते हैं। फाइनल टीम जो भी रहेगी वो टेलीग्राम में दी जाएगी आपको, तो जल्दी से टेलीग्राम को ज्वाइन करना है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग को उसी लिंक से ज्वाइन करना है। वीडियो अगर अच्छा लगे लाइक कर दो, शेयर कर दो और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर मिलने वाले हैं। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आपको करना क्या है, आपको करना कुछ नहीं है, आपको वीडियो को अच्छे से देखना है, अच्छे से एनालिसिस करनी है, अच्छी सी टीम बनानी है, अच्छी विनिंग करनी है। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।